नहें स्गूरा दोस्गों आप शुबी का बहुत बहुत श्वगते दोसों इस बार की जनमस्ट में पामसौ साल की बात भळ बना है दूरलप शैयोग जिया दोसों और इश्र महाश्रय योग में आप श्रुब की जुनकाल में बहुत शारे नोखी बदलाव करने वाले हैं। जिया दोसों हम आप श्रुब उदाजी की दो पहदी श्रुब योग बन रहे हैं जो की 500 साल पहले इश्रय योग करने रिमान हुआ था। और दोसों यसे में यह बात जाना ज़रुरी है कि आखिर आपके लिए कौन सा कारी मंगल कारी रहेगा, कौन से चेत्रों में आपको शावधार रहना होगा, आपका लव लाइप, स्वास केरियर, पर तेक चेत्र में कौन-कौन से बड़ी बड़ी बदलाव होने वाले हैं और दोसों जो भी बगवान श्री किष्ण के सच्चे भगते हैं, दोसों वीडियो को एक प्यारा स्लाइज जरू करें और कमेंड बख्ष में सच्चे मन से जय श्री किष्णा जरू रिखेगा, बगवान श्री किष्ण का अशिम शिर्वाद आप शिवी को प्राप्त होगा, जिवनकाल तो बगवान श्री किष्ण के एक बहुत अच्छे ज्यांसे, भगवान श्री किष्ण कहते हैं कि एश्वर शिर्व दिशा दिखा शकते हैं, उच पथ पर चलनां तुम्हारा काम है और वास्तीरता में अगर तुम चलना ही नहीं चाहते, फिर तुम्हारा इश् लाइक ज़रू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्ष नेक दें जैश्री कृष्णार रादे रादे तो आई दोस्तों में आपको कौन से महत्पुन उपाएं को करना चाहिए तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार्शी दोस्तों यश्र में आपको फौन अथवा इमेल दवारा कोई सुप समचार पराप्त हो सकता है जिससे आपकी हिम्मत और आत्मिश्वास और अधिक बढ़ेंगे घर में मांगनी कारे शमंदी उजनाई भी बनेगी तदा प्रश्ता पूर्ण महाल जहने वाली है कोई बैतरिन की शलाक पर आवश्य अमल करें आपकी अपनी जीद की वज़ेश्य ही कोई दिक्कत खड़ी हो सकती है इसकी अशंका बन रही है तो दोस्तों यश्र में इनसे आपको शावधान रहने की अवश्यक्ता होंगी और इसकी प्राहं दोस्तों यश्र में आपके लिए शमंगे आपको बता दें कि काम से समदित जो भी परगती की आपको अपयक्छा थी वह परगती मिलने भी शुरू होंगी फिर भी मन की तयारी ना होने की विज़ेश्य आपके अंदर डर भी बन रहा है आपको बता दें पेसे खो जाने की अर्शंका भी बन रही है इसलिए दोस्तो से यश्यों में आपके लिए जिमांगे आपको बता दें कि दोस्तों आपको अंदर बहतरी शकार्त मुझा भी लेगा उर्जा का आप यश्य में महसुत भी करेंगे जदा लाब की शमाना नहीं है प्रंतु दोस्तों आप अपना बजट संतूलित रखने में सभी सक्षम र जाने की जरत होंगी गुस्ते और जलबाजे को बजाए शांतीपुर तरीके से परस्तियों को सुलजाने का प्रयाश करें दोस्तों यह आपके लिए बहतर शाबित होंगे और इसको परांद यह शमय आपको बता दें कि बीते शमय में आपके शौभाव का लोगों ने जो पाइदा उठाया था उसके प्रति रोश बढ़ सकता है दोस्तों इन घटनाओं के लिए कुछ हद तक आप भी जवेदार हैं इस बात को शमय नहीं की आउस्टा होंगी पुराने मित्र के शाथ अचानक हुई मुलकात भी आपको यहांसे में आनंद देने वाली है और इसक में आप अपना अधिक्तर स्वेंग के रूची पुर्ण कारियों में वहतित करेंगे यह में किसी परकार का लोन या फिरुदार लेने का प्रयाश ना करें दोस्तों कोई पुरानी नकार्तों बातें आपके उपर हावी होने के विज़श्य आपके मनोगल में भी कुछ कमी में लाशकती है तो इस बात का ध्यान रखें और यह में अपना आत्मिश्वाद बना कर रखने का प्रयाश करें अपने अंदर शकारत मुता बनाई रखने के लिए आपको कुछ नमें एट्रेशन पर भी ध्यान देना चाहिए और इसको प्रान दोस्तों यह में आपको लोगों के प्रतिन अकादों भावना इसमें आपके अंदर बढ़ सकती है तो इनसे आप बचने का प्रयाश करें और इसको प्रान दोस्तों यह में आपको बता दें कि दोस्तों गरह इस्तिती आपके लिए सुब समचार भी देने वाली है शंतां से समधित कोई महत्पून कारी शंपन होने की भी शंभाव ना है पिछले को शमय से चल रहे ख्राफ समधों में अभी सुधार आएगा समाजिक या धार्मिक यात्रा समधिक कोई प्रोग्रेम भी बढ़ सकता है इसको प्रान दोस्तों यह में आपको बता दें दिखावे के चकर में ज्यादा खर्च इसको प्रान दोस्तों यह में आपके दोरा लिये वे निरले को लोगों दोया विरोत क्या जा सकता है उनके विरोत को बिटाने के लिए उनकी भी बातों को समझना आपके लिए आवस्टर होगा दोस्तों आपको पता थे कि यह में आपको कभी-कभी तराव बढ़ सकता है जिम्यदारी का बोज बढ़ सकता है लेकिन दोस्तों ये जो समय होंगे अंत में आपका दित्तर काम काज जो है आशानी शेप पूरी भी होंगे इसको प्राहन दोस्तों ये अगर आपकी केरेर को लिकर पात करें तो यदि भागीदारी में कोई ववशाय सुरू करना चाहते ह तो दोस्तों ववशाय स्मूरी जानकारे आपको प्राप्त करने की आवशकता होंगी और इसको प्राहन दोस्तों ये जो समय होंगे दोसों ध्यान रखें कि यह ज्मे कुछे कानुनी अथवा निवेश्रमंदी जटिल्ताओं का स्च्वामना भी करना पर सय इसला है कुछ ठोस निरले भी आप लेने में यश में काम्याब रहेंगे प्रन्तु निवे शमन्दी कारियों को अस्तगीद रखें यश में आर्थे इतदी कुछ देमी बनी रहेगी नोकरी में ओफिश का महौल भी यश में सकार्थ मकर रहने वाले हैं और इसको प्राहं दोस नियश में आपके केरेर के लिए जो समयोंगे आपके वावशाय के लिए जो समयोंगे आपको बता दे कि दोस्तों कारेश चेतर में आपका पूरू नियंतरन वो पिर वच्छे सो बना रहेगा प्रन्तु अपनी कारेश प्रणाली को किसी के समक्ष जाहिर ना करे यश में जमीन जादा समंधी कारियों में बहत्रिन शफलता भी आपको मिलने वाली है आपको बता दे कि नोकरी प्रशा वेक्तियों को कारिभार के दिखता रहेगी और इनके वज़ा से घर पर भी आपको देरी से जाना पड़ सकता है और इसको प्रांदो से यश में आपके केरेश के लिए जो समय होंगे आपको बता दे कि दोस्तों यश में वाईशा था नोकरी दोनों जगहों पर अपनी कारेश परणडाली में आपको कुछ परिवरतन लाने की भी जड़त होंगी काम के दिखता बनी रहेगी परन्तु इन्हें आप शयोगों के सयोग से पूरा करने में भी समर्थ रहेंगे आपको बता दे कि आपके युगतावा फिर काबलियत की वज़शे किसी दूरदरा छेतर से शंपरक आपका बन सकता है और इसको परांदों से यश में अगर आपके लव लाइब के लिकर बात करें अर्थात आपके पारिवरिक जीवन की तो दोस्तों यश में परिवार के शाथ शोपिंग तो दिनर आधी में शमय उत्तित होगा प्रेवरिक श्विकृति मिलने शे और दिक नेदी की आम पढ़ने वाली है और इसको प्राहन दोस्तों यश में आपके लव लाइब के लिज़े समयोंगे आपके प्रेम जीवन के लिज़े समयोंगे आपको बढ़ा दे कि दूस्तों दामपत्य दतावाव विशाय के जीवन में बहैतरिन तालमिल बना कर रखेंगे प्रंतु घर की छोटी मोटी बा बच्चों के अनुशासित तथा वव्यक्तित बने रहने के वजह से तनाव आपका यश में दूर होगा और इसको प्राहन दोस्तों यह में आपके लिज़े समयोंगे आपके लव लाइब के लिज़े समयोंगे आपको बता दे कि पती पत्री मिलकर परिवार तथा बच्च करते रहेंगी हलका फूलका सुपाची भोजन ले यह आपके लिए बैटर होगे जल्द ही आपको रहो जाएंगी और इसको प्राहन दोस्तों यह समय आपके स्वास्त को रखेंगे तो प्राहन होगा परंतु अपने इमिन सिस्टम को मजूद बनाकर रखने का प्रयास करें दोस्तों ये अर्विदिक चीज़ों का अधिक जदिक सेवन करें इनसे आपका जो है स्वास उत्रमना रहेगा और इसको प्रावन दोस्तों ये आपको बता दें कि ज्यादा कारभार के वज़ेशे आपके पेरों में दर्द या फे ठकान की तिती भी बन सकती है तो दोस्तों बात करते हैं कि ये आश्में आपको कौन सी उपाय को करना चाहिए दोस्तों आप शुको बताते हैं कि यदि आपके नोकरी वयपार में कोई दिक्कत आ रही है यूं कहें तो दोस्तों आर्टि-सत्ति-स एकर आप प्रशान है तो दोस्तों इस कृस्णा जन्माश्टमी के दिन आप शाथ कण्याओं को शफेद मिठाई का दान करें दोस्वों यह मिठाई नो मिल सके तो खीर खिलाएं और दोस्वों यह लगतार पांच शुकरवार तक आप उन्हें यह खिलाते रहें दोस्वों माननेता है इसा करने से नोकरी पीजना से जुड़िश मशाव कांत ह होका और धन बेवक्त की आपको प्राप्ति होगी जे दोस्वों और शाथ दोस्वों आरेश दी जानकारियों के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद